स्टूडेंट्स, कृपया आप अपने हिंदी पाठ्य पुस्तक लीजिए और पेज नंबर 51 खोलिए। आज हम पढ़ेंगे एक कहानी, lesson number 8, और कहानी का नाम है जैसे को तैसा। ठीक है मित्र, नदी के उस पार तरबूज के खेत हैं। आज हम दोनों वहाँ तरबूज खाने के लिए चलते हैं। तो यहाँ पर ये चित्र देखिए आप, यहाँ पर दो मित्र हैं, ये है ऊँट और ये है सियार। ठीक है, तो इन दोनों में बातचीत हो रही है। तो क्या बातचीत हो रही है कि नदी के उस पार एक तरबूज का खेत है, चलो हम वहाँ खाने चलते हैं। तो फिर ऊँट क्या कहता है, तरबूज ठीक है, पर तुम नदी के पार चलोगे कैसे? फिर सियार बोलता है, मित्र तुम तो नदी को नदी में तैर सकते हो, मैं तुम्हारी पीठ पर बैठ जाऊंगा। खेत में पहुंचकर हम लोग खूब मजे से तरबूज खाएंगे। इस प्रकार दोनों खेत पर पहुंचकर तरबूज खाने लगते हैं। फिर ऊंट कहता है, नहीं पहले सियार, सियार बोलता है, मित्र मेरा तो पेट भर गया। फिर ऊंट बोलता है, पर मेरा पेट तो अभी नहीं भरा। फिर सियार बोलता है, मित्र खाना खाने के बाद मुझे तो डकार मारने की आदत है। अच्छा हाँ, फिर ये बात बोलकर सियार क्या कहता है, हुआ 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 हुआ, ये उसका डकार मारना है। ठीक है, फिर क्या होता है, अच्छा तुम ही हो जो हर रोज मेरे खेत को उजाड़ते हो। तो ये एक आदमी है जो इन दोनों को देखकर बोलता है कि तुम ही हो जो मेरे खेत को उजाड़ रहा है। फिर ऊंट बोलता है, अरे अरे ये क्या कर रहे हो? ये कहकर सियार हुआ हुआ करने लगा। हुआ हुआ की आवाज सुनकर खेत का मालिक डंडा लेकर आया। फिर क्या था, तो जब ये ढकार मारने लगा तो इसकी ढकार की आवाज़ सुनकर ये जो खेत की रखवाली करता है ये आदमी, ये डंडा लेकर आने लगा। फिर क्या होता है, ये ये जो आदमी है ये बोलता है, तुमने मेरे खेत को उजाड़ा, ले अब डंडा भी खा। तो ये ऊंट को डंडा मारता है गुस्सा होकर, और ऊंट हाँ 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 करके वहां से भाग चलता है। फिर सियार तो भाग गया तुरंत, ऊंट नहीं भाग सका। खेत के मालिक ने उसे डंडे से खूब पीटा।
फिर क्या हुआ? सियार नदी किनारे पहुँच गया था। ऊँट भी किसी तरह जान बचाकर वहाँ पहुँचा। सियार बोला, मित्र, जो होना था वो तो हो गया। अब पछताने से क्या होगा? चलो अब नदी पार करके अपने स्थान पर चलते हैं। फिर ऊँट ने कहा, ठीक है मित्र, चलते हैं। फिर सियार ने कहा, चलो चलते हैं। नदी के बीच में पहुंचकर ऊँट ने सियार से कहा, मित्र, मुझे इस शीतल पानी में नहाने की इच्छा हो रही है। मैं कुछ देर के लिए पानी में स्नान कर लूँ। फिर सियार कहता है, मित्र, मुझे क्षमा कर दो। मैं अपनी भूल के लिए बेहद शर्मिंदा हूँ। फिर ऊँट कहता है, जाओ, मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ, लेकिन याद रखना, मित्र वही होते हैं जो संकट में एक दूसरे की मदद करते हैं, वे धोखा नहीं देते। जो जब ये ऊँट उस इस आदमी से मार खा मार खा रहा था तो क्या होता है तो तब ये जो सियार है वो तुरंत ही भाग जाता है। और उसके बाद सियार को बहुत पछतावा होता है कि मेरे मित्र को मैंने छोड़, मैं छोड़कर भाग आया, जब वो उस आदमी से डंडे से मार खा रहा था। तो फिर ऊँट ने उससे और फिर उसको अपनी गलती का एहसास हुआ और वो ऊँट से क्षमा प्रार्थना करने लगा। फिर ऊँट ने कहा कि कोई बात नहीं मित्र, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना कि संकट में हम अच्छे मित्र वही होते हैं जो संकट में एक दूसरे की मदद करते हैं। ठीक है, कभी वो धोखा नहीं देते। तो बच्चों, ये थी पूरी कहानी ऊँट और सियार के मित्रता, और इस कहानी में ऊँट और सियार की मित्रता स्पष्ट दिखाई देती है। तो बच्चों, आप लोग इस कहानी को पढ़ो अच्छे से और उनकी मित्रता के बारे में समझो।